Audio Jungle.
लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं।
चुनावी रंजिश को लेकर सुलग रही आग मारपीट में तब्दील, दर्जन भर लोग घायल, मुकदमा हुआ दर्ज। थाना परसा मलिक क्षेत्र अंतर्गत ग्राम सभा विषखोप में वर्षों से प्रधानी चुनाव को लेकर दो पक्षों में चुनावी रंजिश की आग लग रही थी। हारे जीते प्रधान के समर्थकों सहित भीषण मारपीट हो गई। उसी को लेकर दर्जन भर लोग घायल हो गए और दोनों पक्षों को मिलाकर दर्जन भर लोगों पर मुकदमा दर्ज किया गया है। पुलिस दोषियों के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई में जुट गई है। मिली जानकारी अनुसार ग्राम सभा विषखोप में वर्षों से चली आ रही चुनावी रंजिश को लेकर दो पक्षों के बीच गाली गलौज कहासुनी के बाद उक्त विवाद मारपीट में तब्दील हो गई। मारपीट इतनी जबरदस्त थी कि कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिनका इलाज चल रहा है। दोनों पक्षों से कई लोग घायल हुए हैं। उक्त मामले में पुलिस ने दोनों पक्षों से सत्रह लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। कुछ लोगों ने बताया कि गांव के बृजमोहन पांडे ने वर्ष 2017-18 से वर्ष 2020-21 के वर्षों में गांव में कराए गए लोहिया आवास, मनरेगा, हैंडपंप, नाली निर्माण, मरम्मत आदि की शिकायत कर जांच की मांग की थी। उक्त मामले में मंडल स्तरीय टीएसटी की टीम गांव के प्राथमिक विद्यालय पर पहुंचकर अभिलेखों की जांच पड़ताल कर रही थी। तभी गांव के पूर्व प्रधान चंद्रिका व बृजमोहन पांडे पक्ष के लोग आपस में भिड़ गए और मारपीट हो गई। एक पक्ष जय गोविंद पांडे की तहरीर पर चंद्रिका प्रसाद, प्रहलाद, विनोद, चंद्र प्रकाश, सूर्य प्रकाश, गणेश, शैलेश, विवेक, श्यामकरण, श्याम मोहन, राहुल, सोनू आदि के खिलाफ केस दर्ज किया है। तो वहीं दूसरे पक्ष के चंद्रिका प्रसाद की तहरीर पर बृजमोहन पांडे, प्रेम मोहन पांडे, जय गोविंद पांडे, जय सिंह पांडे, बबलू बाबूलाल उर्फ बग्गड़ आदि के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। पुलिस द्वारा उक्त मामले की जांच शुरू कर दी गई है।